कि 11 इंग्लिश लिट्रेचर की सॉट इस्टूरी जो सेकेंड है कि ए पेयर ओप मस्टीशियों मूचों का एक जोड़ा जो सॉट इस्टूरी है उसके कॉशिंज को हम अब डिस्कॉस करेंगे फर्स्ट कॉशिंड है कि आजम खान और रमानंद है उसके इन दोनों के नेचर से आप क्या समझते हैं नेचर का मतलब है आपर कि एक तरीके से आप है शौबहाब है करेक्टर इस्टिक से हैं फ्रॉम दी एपिसोड डेस्क्राइब और जैसा कि जो एपिसोड है घटना करम है जो इन दोनों के नेचर से आप क्या समझते हो तो हम देखते हैं कि जो आजम खान है और रमानंद है इसका करेक्टर इसकेश है और हमें और समझना चाहिए सबसे पहले हम जो रमानंद है उसका करेक्टर इसकेश देखते हैं एप बिजनिसमेन आप दी विलिज जो रमानंद है गाम में एक बिजनिसमेन है व्यापसाई व्यक्ति है फूल आप बिजनिसमेन एक अच्छा व्यापसाई व्यक्ति है और लोगों को जो पैसा है वो उधार देता है कूल एंड काल्म सांथ शौभाप का है नेवर गैट से एंग्री और कभी भी नाराज नहीं होता है कंट्रोल ओबर हिस कस्टूमर्स और जो कस्टूमर्स है उन पर उसकी जो पकड़ा है बहुत ही अच्छी है कनिंग नेशर सुभाप से कैसा बहुत ही इंटेलिजेंट है प्रैक्टिकल ब्याभारिक व्यक्ति है और उसका मानना है हिज बिजनिस फरस्ट है कि जो ब्यापार है उसमें उसकी पहली प्रात्मिकता है प्राइड सेकेंडरी जो अभिमान है जो परंपरा है रीती रिपाज है अभिमान है उसको दूसरा इस्तान देता है प्रथम जो प्रात्मिकता है वो बिजनिस को देता है और जो सेकंड प्रात्मिकता है जो देता है वो अपने रीती रिवाज है परंपरा है इन सभी को देता है आजम खान का करेक्टर इसके देखते हैं आजम खान सफ़र्च फ्रॉम प्राइड अभिमान से पीडित है पूरवज उसके कैसे थे इस उनका अतीद था उसका कैसा अच्छा था उस अभिमान से पीडित है अपने शुएम की तुलना अपने पूरवजों के उस अतीद के सान सौकत और अभिमान से करता है अपने शुएम की तुलना सौट टेमपड एंड बेकम एंग्री इसली सौट टेमपड विखती है सौट टेमपड का मतलब है एक तरीके से संकुचित विचार वाला है और बहुत ही जल्दी नाराज हो जाता है और अपनी पूरी प्रॉपर्टी को बेश देता है और रमानंद की मूछों को नीचा करने के लिए और अपनी पूरी प्रॉपर्टी है उसको बेश देता है कि रमाराब है और रमानंद है उसको टाइगर जैसी मूछे नहीं रखनी चाहिए वो अधिकारी है गौट जैसी मस्टीश्यों रखने का अधिकारी है अनवेर ऑप दी प्रिजेंट बर्तमान से बिलकुल यह अनविग है और जिसका प्रिजेंट है वो बहुत अच्छा होता है उसका फ्यूचर भी ब्राइट होगा इसके बाद हम देखते हैं इंप्रैक्टिकल है ऐ ब्याभारिक व्यक्ति है यह डज नोट नो बह नहीं जानता है वोट इस राइट और वोट इस रॉंग फोर हिम बह नहीं जानता कि उसके ल और कोशन नमबर सेकेंड देखते हैं पन दी एपीशूर हैज वी नेरेटिड इन यह लाइट वैं कि इस कहानी में हलका सा जो अभीमान है उसका बढ़न किया गया है वोट सोशियल मोर्स वो सामाजिक आचार विचार क्या है दस नेरेटर सीम्स टू रिडिक्यों और जिनक कि जो लेखा के है उपहास उडाता हुआ उपहास बनाता हुआ प्रतीत होता है कि वो सामाचिक आचार विचार क्या है और जिनका कि यहाँ पर राइटर है जो उपहास बनाता है उपहास उडाता है जो कि समाज में उपाए जाते हैं तो यहाँ पर हम देखते हैं कि यहाँ पर आपको पता है कि इसे जो सौट स्टोरी है उसमें यूमर का प्रियो किया गया है हाश्य और जो डायलोग होते है डी डायलोग बिट भीज रमानन्द और आजम खान अर फुल ओफ यूमर कि रमानन्द और आजम खान के बीच में होने बाली बातचीत है वो हाश से भरी हु रिडिक्यूल है और यहाँ पर उपाहस उड़ाया गया है उपाहस बना गया है दी सोर्साइटी समाज को और दोज पीपल और समाज यह उन लोगों का उपाहस बनाया गया है जो कि बंस परमपरा और समुदाय के उस जूटे अभीमान में जीते हैं ऐसे लोगों को उपाहस का केंदर बनाया गया है और रेडी टू स्टैक है वो दाप पर लगाने के लिए तयार रहते हैं एनिधिंग टू सैटिस्फाइड एगो एंड प्राइव यह अपने अभीमान है और गर्ब है उसको शांत करने के लिए और सब कुछ अपने जो प्रॉपर्टी है उसको दाप पर लगाने के लिए त वुट्ट दू यू थिंक है if the message दी ओधर सीब्शू करने थ्रोदी इस कण पर लिए श्टोरी मौ टू यू थिंक है आप क्या सोचते हो इस दी मैसेज संदेश बैर दी ओधर सीब्शू करने थो दी स्टोरी कि इस कहानी के माध्यम से लेखक हैं वो क्या संदेश देता हु प्रतीत होता है आप क्या समझते हो इस बारे में क्या संदेश दिया गया इस स्टोरी के माध्यम से और इस स्टोरी के माध्यम से जो मासेश दिया गया है वो हम देखते हैं कि यहां पर जो यह स्टोरी है इसके माध्यम से जो मैसेज दिया गया है वो हम देखते हैं यह स्टोरी है और इसके और यह कॉशन नमर थाड़ा फोर देखो कमेंट कीजिए कि इस कहानी की विशेवस्तु है जिसको की प्रस्तुत किया गया है जिस तरीके से है उस पर कमेंट कीजिए और जो संदेश दिया गया है उसके बारें बताना है तो हम देखते हैं कि देखो इस स्टोरी में एक पेर ओफ मस्टी सी हो इसमें प्राइड है लास है ट्रेडिसन है और फ्रीडम है इन चारों के बारे में और बतलाया गया है अविमान है समाज में जो बर्ग पाये जाते हैं उनके बारे में अपनी प्राचीन परमपरा हैं उनके बारे में और फ्रीडम सोतंता के बारे में बताया गया है यदि थीम के बारे में बात कर रहें इसे हैं और स्टोरी की वो है प्राइज और यहां पर देखो किस तरीके से कमेंट किया गया है खान आजम खान दो नॉट ए बैलती परसन यद भी धन्मान ब्यक्ती नहीं है वो लेकिन वो एक धन्मान बंज से संबंध रखता है और वलीव जो उसका विश्वास है देट की रमानंद दी मनी लेंडर जो की उधारधन देता है इस नौट एंटाइट्ल टु हैब टाइगर इस leisurely एजिएू कीप्स वै बाग जैसी मूछें रखने का वाग जैसी स्टायल में मूछ रखने का अधिकारी नहीं है और जैसा की वह रखता है यह आज के रमानन्द गोर्वानन से कहता है तो इस बात को अरफात है गोर्वार जैसी मूझे रखने कि जो इस टहल है उसके लिए मना कर देता है वो रमानन बट लेटर उन अक्सेप्ट है लेकिन बाद में इससे और एक एग्रिमेंट को श्युकार कर लेता है कि जो आजम खान है अपनी पूरी संपत्ती है और उस सभी को रमानन बट को बेज देता है अड़तात है उसके नाम करा देता है तो बहे जो रमानन बट है गौट इस टैल में मूच है और रख लेगा इसके बाद हम देखते हैं आप तर यह होट आर्ग्यूमेंट और काफी वहस होने के पश्याद यह विकम्ज रेडी और थ्रो यह डॉक्यूमेंट अब यह तयार हो जाता है एक कानूनी प्रपत्र के माद्यम से इसको क्या कर देता है उसको जिनका टिपस है बादी हिस्सा है उसको बिगनिंग पार्ट उसको क्या कर लेता है नीचा कर लेता है दस इस प्रकार हम देखते हैं यहां पर रमानन्द है और जूटे अग्मान के लिए अपनी प्रॉपर्टी है धन दौलत है उसका बलिधान कर देता है दो यदि की विकम्ज कम्प्लीटली ए पूर मैं इंदिया इंड कहानी के अंत में वे कैसा हो जाता है एक गरीब ब्यक्ति हो जाता है और उसके पास कोछ भी नहीं रहता है वाइल रमानन्द विकम्ज रिचे जबकि रमानन्द है वो धन्वान ब्यक्ति हो जाता है जो कोशन नमबर फाइव है वाट काइंड ओप मस्टीश योज कि इस चैप्टर में जो लेखक है किस प्रकार की मूच है और वाट काइंड किस प्रकार की मूचों का बड़न करता है कि मूचे कैसी होती है तो देखो यहाँ पर अनेक प्रकार की मूचों के बारे म बतलाए गया है चाइनीज, अमेरिकन, एंग्लिस टाइप आप है, मस्टीशियो, चीनी, अमेरिकन और अंग्रेज है, जो व्यक्ति रखते हैं, उस प्रकार की मूझ है, इसके बाद हम देखते हैं, लॉइन है, टाइगर है, गोट है, सीप है, चार्ली चैपलिन है, और कर्जोन कट मस्टीश ये सेर जेसी, बाग जेसी, बक्रे जेसी, बक्री जेसी, और भेड जेसी, और चार्ली चैपलिन जेसी मूझें, और कर्जन कट है, मस्टीशियो, ये सबी मूझों के प्रकार हैं, यहाँ पर हम देखते हैं, कि जो लोईन मस्टीशी है, कि लॉइन जीसी मुचॹ ए कौन रखता था राजा है महराजा है नपनावाब यह सभी लॉइन जीस मस्टीशी योज करकते थे टाइगर ज्सी मस्टीशियो कौन प्रेशास व्यक्ती हैं वो रखते हैं चैपलीन , मस्टीचियो , कटबि लोवर स्ब्सक्राइब को कुर्जोन मस्टीचियो के लोग और बैरिस्टर हैं बैरिस्टर मतलब हैट्वोड है वो इस प्रकारल की जो मुझें है वो रखते हैं